विद्यालयों में शिक्षकों की नियुक्ति को लेकर कई सवाल खड़े होते हैं। आपको बता दें कि कहीं सौ से अधिक बच्चों के लिए महज एक शिक्षक तो कहीं केवल 50 बच्चों को पढ़ा रहे तीन शिक्षक बिरनी प्रखंड अंतर्गत ग्राम पंचायत खेदवारा के महुआ टांड में संचालित उत्क्रमित प्राथमिक विद्यालय, जिसमें 104 बच्चों को 2016 से पढ़ा रहा मात्र एक ही शिक्षक है और मुखिया प्रतिनिधि मंडल ने जिला प्रशासन एवं शिक्षा विभाग से अविलंब किया, दो और शिक्षकों की नियुक्ति की मांग की है।
जी आप बताएँ आप मुखिया प्रतिनिधि हैं ग्राम पंचायत खेदवारा के। आपका जो पंचायत में ये जो स्कूल है उत्क्रमित प्राथमिक विद्यालय महुआ टाण इसके प्राचार्य बता रहे थे कि 104 बच्चों का यहाँ पर नामांकन है जबकि मात्र एक शिक्षक 2016 से अभी तक पढ़ा रहे हैं। क्या कहना चाहेंगे आप?
सबसे पहले मैं इस चैनल को धन्यवाद देता हूँ सर और मास्टर साहब जो बताएँ बिल्कुल सही है। मैंने छः साल से देखिए एक सौ नामांकित हम भी स्कूल आते हैं जांच करते हैं। <clears throat> दिक्कत है यहीं बगल के स्कूल बराही खदवारा पंचायत के अंतर्गत बराही में स्कूल है बच्चे बहुत कम हैं मास्टर तीन हैं। इसलिए हम <clears throat> पदाधिकारियों से आग्रह करते हैं कि इस स्कूल में जो नमा उत्क्रमित प्राथमिक विद्यालय महुआ टांड में जो है उसमें कम से कम दो शिक्षक और नियुक्ति की जाए।
इस समय उत्क्रमित प्राथमिक विद्यालय महुआ टाण प्रखंड बिरनी पंचायत खेदवारा की तस्वीर आप देख रहे हैं। इस विद्यालय के प्राचार्य हमारे साथ हैं। सर आपका स्वागत है। क्या नाम है?
मेरा नाम किशोरी कुमार मंडल।
इस विद्यालय में कुल कितने शिक्षक हैं?
केवल एक शिक्षक है, एक शिक्षकीय विद्यालय।
एक शिक्षकीय विद्यालय है, आप हैं।
जी।
बच्चे कितने हैं?
बच्चे 104 नामांकित हैं।
104 बच्चों को आप अकेले पढ़ा रहे हैं।
जी सर।
कब से?
2016 से सर।
छः साल हो गया।
जी।
2016 से अब तक आप अकेले यहाँ पर 104 बच्चों को पढ़ा रहे हैं। पठन पाठन कैसे हो पा रहा है बढ़िया से?
पठन पाठन में थोड़ा बाधित होता है। कार्यालय का काम जिस समय हो करने लगते हैं उसमें बच्चे तितर बितर हो जाते हैं। पुनः फिर जो है सो कुल मिला के कहिए तो पठन पाठन का प्रोसेसिंग जो है सो सही ढंग से नहीं
विद्यालय में एक और शिक्षक की एक या एक से अधिक शिक्षक की नियुक्ति का आपने प्रयास कभी किया, आग्रह किया?
जी जी हम लोगों ने ब्लॉक स्तर से लेकर यहाँ तक के जो हमारा प्रतिनिधि हैं, मुखिया प्रतिनिधि, सारे लोगों को बोला गया और शिक्षक और पेरेंट्स का जो मीटिंग होता है उसमें भी हमने बात रखी और समस्या को रखा।
क्या मांग करना चाहेंगे हमारे चैनल के माध्यम से?
मैं मांग करना चाहूँगा कि यहाँ कम से कम दो शिक्षक और हो जाएँ तो बच्चों का जो पठन पाठन सुचारू रूप से जो है सो कामयाब हो जाएगा।